नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने गेंदा फूल का पौधा लेकर आया हूँ और इसके फायदे के बारे में भी बताऊंगा। इससे पहले दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, इसे महाराष्ट्र में मराठी भाषा में झेंडू बोलते हैं और अंग्रेजी में इसे बोलते हैं मेरी गोल्ड। तो दोस्तों इसके पत्ते से शुरुआत करते हैं, इसके फायदे के बारे में जानने का विधि तरीका। तो दोस्तों इसके फायदे के बारे में बताने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये यह गेंदा का फूल एक सदाबहार पौधा है जो पूरे साल हरा भरा रहता है। और दोस्तों इस पौधे की ऊंचाई करीबन दो फुट से लेकर चार फुट तक पाया जाता है। यह पौधा पूरे भारतवर्ष में हर जगह मिलता है। इसके फूल का रंग देख लीजिए, केसरिया होता है, थोड़ा हल्दी का रंग का होता है। दोस्तों इस फूल का बहुत डिमांड है पूरे दुनिया में। इसके फूलों से हार बनाया जाता है और हर शुभ अवसर पर इन फूलों से स्वागत भी किया जाता है। तो दोस्तों अब मैं इसके फायदे के बारे में आपको बताने जा रहा हूं, ध्यानपूर्वक सुनिए। अगर किसी के कान में दर्द हो रहा है तो आप गेंदे का पत्ती का रस निकाल कर उसके कान में दो बूंद डाल दीजिए, दो दो बूंद डाल दीजिए, कान का दर्द बिल्कुल शांत हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। और दोस्तों अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, अगर किसी को दाद है या खाज खुजली है या बीवाई है तो इस पत्ते का चटनी बनाकर पीसकर, तो दोस्तों मैंने आपको ये बताया कि गेंदा के पत्ती का चटनी या पेस्ट बनाकर दांत खाज खुजली में तो लगाया ही जाता है, बट किसी भी तरह का त्वचा प्रॉब्लम है तो आप उसी त्वचा प्रॉब्लम में भी, त्वचा बीमारी में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि किसी तरह का जख्म है, घाव है, किसी भी तरीके का मार लग गया है तो आप इसके पत्ती का उपयोग कर सकते हैं। पीस कर चटनी बनाकर उस मार लगे स्थान पर लेप कर दीजिए तो बहुत जल्दी फायदा होगा। दोस्तों इसके फायदे और भी अनेक हैं, यहाँ तक कि सुंदरता प्रसाधन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ब्यूटिशियन चेहरे की चमक के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसे समय से पहले अगर किसी को बुढ़ापा चेहरे पर नजर आने लगा तो इसके पत्ते का या फूल का चटनी बनाकर फेशियल करने से उसके चेहरे की जो सुर्खी झुर्कियां हैं वो मिटने लगती है, चेहरे में तनाव आने लगता है, जो कि बूढ़ा भी जवान जैसे जैसा दिखने लगेगा। अगर इसके पत्ते या फूल का चटनी या पेस्ट बनाकर चेहरे में रोज लेप किया जाए।
और दोस्तों, इसे तो आप सभी जानते पहचानते हो, ये गेंदा का फूल है, इसके अंदर बीज भी निकलता है। वह बीज आयुर्वेदिक स्टोर में मिलता भी है। तो दोस्तों, मैं इसके फ़ायदे के बारे में बता रहा हूँ, इसके फूल के बीज के फ़ायदे के बारे में। अगर इसका बीज आपको मिलता है तो उस बीज को पीस कर चूरन बना लीजिए और उसमें मिश्री मिला लीजिए और पाँच ग्राम चूरन को एक गिलास दूध के साथ खाइए तो यह बहुत ही शक्तिवर्धक चूरन बन जाएगा, स्तंभ शक्ति को बढ़ाएगा, शरीर में ताकत लाएगा। और दोस्तों, मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर जैसे मान लीजिए किसी के जबान में, जीभ में छाले पड़ गए हैं, मुंह के अंदर कुछ भी खाता है मुंह जलता है, मिर्चा नहीं खा सकता, मिर्ची नहीं खा सकता, खाना खाते में जीभ जलता है, तो वह इसके पत्ते को अपने मुंह में रखकर चबाए और मुंह के अंदर चबाए और करीबन 10 से 15 मिनट तक थूक को मुंह में रखे, उसके बाद उगल दे तो उसके जबान के अंदर जो दाने हैं, जो लीवर इन्फेक्शन, पेट की गर्मी की वजह से चेहरे पर दाना आ जाता है, जिसके वजह से कुछ भी खाया पिया नहीं जाता है, जलन होने लगता है, मिर्चा तो बिल्कुल ही नहीं खा खा सकते। तो ऐसे रोग में भी आप इसके पत्ते को चबा कर थूक दीजिए तो आपके जबान जीभ के अंदर जो दाने हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे दो तीन दिन के अंदर। हाँ दोस्तों, और एक उपाय मैं आपको बता रहा हूँ। अगर किसी को पेशाब करने में जलन हो रहा है या पेशाब बूंद बूंद करके होता है, रुकता है, क्लियर पेशाब नहीं हो रहा है, तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। करीबन आठ नौ दस पत्ते, लास्ट दस पत्ते तोड़कर पीसकर इसका चटनी बनाकर छाछ या दही के साथ इस्तेमाल करने से पेशाब खुल कर आएगा। दोस्तों, बस हमारी महत्वपूर्ण जानकारी इतना ही थी। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Pahadi ayurvedic.